हेलो फ्रेंड्स, तो आज सुबह नाश्ते में बन रहा है इडली सूजी की और ना मूंगफली की चटनी। तो ये सुबह का ब्रेकफास्ट है, तो फटाफट से मैं बना रही हूँ इसको। और यहाँ पे मेरे पास इडली वाली कढ़ाई नहीं है जो नॉर्मल होती है। अब यहाँ पे सूजी का बैटर है और साथ ही मूंगफली की चटनी मैं बना रही हूँ। इसमें मैंने मिर्ची डाल दिया है और लहसुन डाल रही हूँ, इसके साथ नमक डाल दिया है, पानी डाल के यहाँ पे चटनी जो है तैयार है। इसको मैंने बोल में निकाल लिया है। और अब यहाँ पे देखिए इडली भी तैयार हो गई है। बहुत ही बढ़िया इडली बनके तैयार होती है सूजी की और नाश्ते में ही बहुत हल्की रहती है। अब यहाँ पे मैंने इसका लगा दिया है तड़का चटनी में और चटनी हमारी तैयार हो गई है। यहाँ पे देखिए कितनी बढ़िया चटनी बनके तैयार हुई है। मेरे घर में सबको बहुत पसंद है इडली और ये चटनी सुबह नाश्ते में। अब मैं आ गई हूँ यहाँ पे लंच बनाने के लिए और अभी मुझे जाना है शॉप पे क्योंकि मेरे हस्बैंड को कहीं जाना है काम से। तो फटाफट से मैं क्या कर रही हूँ, दाल जो है भिगो के रख दूँगी और इसी में दूध जो है ना मैं इस तरह से छन्नी वाली थाली रख देती हूँ। धीमा धीमा दूध उबलता है ताकि कुछ उसमें पड़ ना जाए और दूध गिरे भी नहीं। अब यहाँ पे मैंने दाल को जो है चढ़ा दिया है, तो ये भी धीमा धीमा बनता रहेगा। और अब यहाँ पे फटाफट से जो सारी चीज़ें हैं, सुबह मैंने वाटरमेलन काटा था तो ये वही नाइफ़ रखा हुआ था। और यहाँ शॉप पे मैं बैठे बैठे सोच रही हूँ काम कैसे करूँगी, मेरा काम बहुत सारा पेंडिंग है। तो चलो कोई नहीं, अब हो गई है रात, तो दिन का खाना तो मैं बना चुकी थी, लेट बना था। अब यहाँ पे रात को मैं वीडियो की तैयारी कर रही हूँ। तो जैसे मैंने बताया था आपको लास्ट वीडियो में कि मैं आलू टमाटर की सब्ज़ी आपको बताऊँगी दूसरे तरीके से, तो ये मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी, एक दो दिन में ये वीडियो आ जाएगी मेरे चैनल पे। तो यहाँ पे देखिए आलू उबालने के लिए रख रही हूँ और इस तरीके से मैं शूट करती हूँ। आज आपको कुछ क्लिप दिखा दूँगी मैं कैसे करती हूँ। मसाले ख़त्म हो गए हैं डब्बों में, तो देखिए साथ साथ जो मेरा मसाले का पिटारा है मैं वो लेके आ गई हूँ। और यहाँ पे अब मैं भर रही हूँ, मिर्ची है, लाल मिर्ची पाउडर है और धनिया पाउडर। तो इसी तरीके से इकट्ठे मसाला रख लो तो काफ़ी किफ़ायती रहता है और काफ़ी दिन तक चलता भी है। तो मसाले मैंने डिब्बे में भर लिए हैं, इनको रखने चलती हूँ वापस से कबर्ड में। और साथ ही अब यहाँ पे जो है आलू टमाटर की सब्ज़ी का मसाला तैयार कर रही हूँ। तो दिल्ली में बहुत पसंद किए जाती है भंडारे वाले आलू टमाटर की सब्ज़ी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मसाला जो है ना वो मैं अच्छे तरीके से इसमें डाल के इसको भिगो के छोड़ रही हूँ। पूरी रेसिपी आपको देखने को मिल जाएगी मेरे चैनल पे sushma ki rasoi पे। तो यहाँ पे मैंने मसाला जो है इसको सेट करके अलग रख दिया है। अब इसी के साथ साथ खाना भी बन रहा है और वीडियो भी शूट हो रही है। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ अब आटा जो है मुझे गूंदना है, तो वो भी मैं तैयार कर रही हूँ फटाफट से, क्योंकि बहुत लेट हो जाता है। जब रात को मैं वीडियो शूट करती हूँ तो बहुत लेट हो जाता है। वैसे तो मैं अधिकतर जो वीडियो शूट है वो मैं सुबह के टाइम ही करती हूँ, तो अब लेट हो रहा है क्योंकि डिनर का टाइम भी हो ही गया है। तो बस फटाफट से जो है यहाँ पे आटा भी गुन गया है। जैसे ही सब्ज़ी कंप्लीट होएगी तो मैं फटाफट से रोटी बना के रख लूँगी। तो बस यहाँ पे अब मैं इसको रख ले रही हूँ बर्तन में, ताकि सारे बर्तन मैं और साफ़ कर चुकूँ, हटा सकूँ सबको। तो यहाँ पे देखिए फटाफट से धनिया मिर्ची वीडियो के लिए ही काट रही हूँ मैं, जो वीडियो में रेसिपी बन रही है। तो यहाँ पे देखिए सब्जी तैयार है। अब यहाँ पे तड़के की तैयारी हो रही है। तो यहाँ पे आलू टमाटर में ना हींग के तड़के की बहुत ज़्यादा मतलब अहमियत होती है। जब हींग का तड़का लगता है ना सब्जी में चार चांद लग जाते हैं। पूरी रेसिपी तो आपको देखने को मिल ही जाएगी, क्योंकि सिर्फ तड़के से ही काम नहीं चलेगा, लेकिन जो पूरा बनाने का प्रोसेस है बहुत इजी है, लेकिन बहुत ज़्यादा बढ़िया बन के तैयार होगी। तो यहाँ पे हींग का तड़का मैंने लगा दिया है। बस अब इसको मैं कुकर में छौंका लगा दूँगी सब्जी में यहाँ पे। बस ये देखिए इस तरह से वीडियो शूट हो रही है। तो साथ में यहाँ पे देखिए किस तरीके से काम जो है हो रहा है यहाँ पे। अब फटाफट से सेट करना है मुझे, कैमरा यहाँ पे सेट कर रही हूँ, तो मैं देख देख के बना रही हूँ, कुछ गलती ना हो जाए साथ में। और यहाँ पे लाइट में, किचन में भी जो लाइट है ना उसकी प्रॉब्लम हो रही है, बीच बीच में बंद हो जा रही है, तो उसका भी ध्यान देना है, क्योंकि तार वगैरह कुछ ख़राब हो गई है तो वो भी मेरे को ठीक कराना है। तो बस अब कुछ ही दिनों में मैं भी दिवाली की सफाई जो है वो शुरू करूँगी, तो उसी बीच में सारी चीज़ें करवाऊँगी। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से छौंका मैंने लगा दिया और यहाँ पे बस इसको ढक के रख दूँगी। सब्ज़ी तैयार है और आपको दिखाऊँगी कि किस तरह से मैं जब सर्व करती हूँ तो उसकी वीडियो भी मैं कैसे बनाती हूँ। तो बस यहाँ पे मेरा सफाई अभियान जो है वो चालू हो गया है। साथ साथ सफाई जो है वो मैं करती रहती हूँ ताकि बहुत ज़्यादा क्योस ना हो जाए। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं सजा रही हूँ, जो लास्ट में सर्विंग के लिए होता है वो मैं इस तरीके से सजाती हूँ। और देखिए यहाँ पे इस तरीके से बस लास्ट का ये प्रोसेस चल रहा है, सीन है ये। तो बस यहाँ पे देखिए अब मैं सब्जी को है कढ़ाई में डाल रही हूँ और साथ में गिर भी रहा है तो उसको मैं पोंछ भी रही हूँ, क्योंकि वो बाद में जब मैं एडिट करूँगी तो उसको कट कर दूँगी। तो इस तरीके से यहाँ पे मैं वीडियो शूट करती हूँ। तो एक वीडियो बनाने में बहुत टाइम लग जाता है। अब यहाँ पे सारा सामान अब हटाने लग रही हूँ मैं, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है रात का। अब यहाँ पे बच्चों को भी मैंने अभी खाना दिया नहीं है, बस ये सारा सामान हटा लूँ उसके बाद फटाफट से खाना दे दूँगी। और मैं सामान सब देख रही हूँ क्या रखना है क्या हटाना है। और ये देखिए सब्जी का कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया हुआ है। अब दोबारा से सब्जी गई कुकर में, और ये मैं आलू टमाटर जो है ना कुकर में बनाती हूँ। अब मैं आ गई हूँ अपने रूम पे और यहाँ मैंने कुछ सूट मंगाए थे, तो मैंने कहा चलो वो भी देख लें, साइज़ देख लें, कुछ फटा वटा तो नहीं है, क्योंकि फिर एक्सचेंज नहीं होगा, रिटर्न नहीं होगा वापस। तो मैंने कहा चलो, और साथ में मेरी सासू माँ बैठी हुई हैं, बच्चे भी हैं, तो मैं इनसे बोल भी रही हूँ कि चेक कर रही हूँ, तो मेरी सासू माँ पूछ रही है क्या कर रही हो, तो मैंने कहा सूट चेक कर रही हूँ देख लूँ कि सही है कि नहीं है। तो बहुत बढ़िया सूट आए थे ये, मैंने कॉटन के मंगाए थे, तो ये बहुत बढ़िया है घर में और बहुत ही रीज़नेबल रेट में मेरे को मिल गया था, तो बहुत बढ़िया है ये। देखिए यहाँ पे इस तरीके से, यहाँ पे बहुत बढ़िया है, कॉटन का सूट है और सिंपल है, कुछ इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, कोई भी इसे कैरी कर सकता है बहुत ईज़िली। और मुझे ऐसे सूट ना बहुत अच्छे लगते हैं। तो और इसका जो ये प्लाज़ो है ये भी बहुत बढ़िया है, एकदम सॉफ्ट कपड़े में है, कॉटन इसका बहुत अच्छा है। और ये दूसरा भी जो मैंने मंगाया है ना, ये भी बहुत बढ़िया है, बहुत रीज़नेबल रेट में, मेरे ख्याल से 450 या 500 के रेंज में है ये। और इतना बढ़िया, मतलब आजकल अगर कपड़ा भी लेने जाओ ना तो नहीं मिलता है, तो ये तो पूरा सूट मिल रहा है यहाँ पे। ये भी देखिए कितना प्यारा सूट है, ये भी कलर भी इसका बहुत प्यारा है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो फ्लिपकार्ट पे सेल चल रही थी तो मैंने कहा क्यों ना इसका फ़ायदा उठाया जाए, तो मैंने भी मंगवाया और इसे मैं ट्राई करूँगी, पहनूँगी। तो यहाँ पे देखिए सूट बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसकी जो पैंट आई है ना वो भी बहुत प्यारी है, नीचे जो है थ्रेड का वर्क दे रखा है यहाँ पे इस तरीके से। देखिए यहाँ पे मैं दिखा देती हूँ पास से, बहुत बढ़िया ये लग रहा है, थ्रेड वर्क का काम हो रखा है नीचे, जो बहुत सुंदर लगेगा। तो बस इसी तरीके से मैं बहुत महंगे सूट नहीं मंगाती हूँ ऑनलाइन, सस्ते मंगा लेती हूँ जो देखने में भी अच्छे लगते हैं और पहनने में भी। तो बस आज का वीडियो बस यहीं तक था। I hope आपको पसंद आया हो। तो चलिए फिर मिलते हैं।